ओम नमस्षिवाई दोस्तों जै मा मंगला गोरी आज इस वीडियो में मंगला गोरी ब्रत की अद्भुत कथा का स्रवन करेंगे इस कथा के स्रवन से संतान और सुहाग का वर्दान प्राप्त होता है स्रावन मास में किया जाने वाला मा गोरी का यह ब्रत मंगला गोरी के नाम एक बार की बात है एक सहर में धर्म पाल नाम का एक ब्यापारी रहता था उसके पत्नी काफी गुड़वान और खुपसूरत थी और उसके पास काफी संपत्ती थी लेकिन उसमें यह उसके जीवन में दुख था कि उसकी कोई संतान नहीं थी संतान नहोने के कारण वह काफी दुखी रहते थे इस्वर की करपा से उसको एक पुत्र की भी प्राप्ती हुई लेकिन वह पुत्र अलपायू था उसे यह स्राप मिला था कि वह सोला वर्स की उम्र में सर्प के काटने से उसकी मृत्ती हो जाएगी सयोग से उसकी शादी सोला वर्स से पहले ही एक यूती से हुई जिसकी माता मंगला गौरी की भक्त थी और माता मंगला गौरी का ब्रत किया करती थी परिणाम सरुप उसने अपनी पुत्री के लिए एक ऐसे सुखी जीवन का वर्दान प्राप्त किया था उस ब्रत के प्रताप से उस जो यूती थी उसने सुखी जीवन का आशिरवात प्राप्त किया था जिसके कारण वह कभी विद्वा नहीं हो सकती थी इस वज़े से धर्मपाल के पुत्र ने 100 साल की आयू प्राप्त की इसी कारण से सब भी नव विवाहिता महलाएं इस ब्रत को करती हैं, पूजा करती हैं तथा महागोरी से ब्रत का जो भी इस ब्रत का पालन करते हैं उस वे अपने जीवन में लंबी तथा वेवाहिक सुखी जीवन की कामना करती हैं, जो महलाएं उपवास का पालन नहीं करती, वह कम से कम इस दिन पूजा अवश्य करती हैं, इस कथा के सुनने के बाद विवाहित महलाएं अपनी सास को, अपनी नंद को या आपके आसपास जो भी विवाहित महलाएं हैं, सोला लड्डू देती हैं या सोला प्रकार के सामगरियां देकर वह प्रसाद ब्रामन को भी देती हैं इस विधी को पूरा करने के बाद ब्रती सोला बाती वाले दीपक से देवी की आराधना करती हैं ब्रत के दूसरे दिन बुद्धवार को मा मंगला गौरी की प्रतिमा को नदिया पोखर में विसरज खुली हो गई हो उसके लिए छमा प्रार्थी रहती हैं इस ब्रत को और इस पूजा को करने से परिवार में लगातार खुशियां बनी रहती हैं सास्त्रों के अनुसार यह मंगला गौरी ब्रत नियम अनुसार करने से प्रतेग व्यक्ति को वैवाहिक सुख में बढ़ोतरी हो सचे मन से इस ब्रत को करता है जीवण में कोई भी उसकी मनोकामना हो मांगला गौरी के प्रताप से अवश्य पूर्ण होती है जो भी जातक जिस भी कामना से यह ब्रत करता है भले ही अपने मंगल ग्रह को मजबूत करने के लिए हो या कुवारी कन्याय वैवाहिक सुख के और महलाएं अपने जो सुहा की दीरगायों के साथ साथ परिवार में सुख सम्रिध्धी और पती की लंबी आयू के साथ मन्चाही संतान की कामना से इस ब्रत करते हैं तो मा मंगला गौरी भगवान शीव उनकी कामना अवश्य पूर्ण करते हैं और साथ ही कुछ ना कुछ इ कामना अवश्य करने चाहिए जो आपसे बन पड़े दान इत्यादी पूजन के दिन जरूर करें वीडियो आपके लिए यूजवल रहा हो तो चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर करें मा मंगला गौरी भगवान शीव की आप पर कृपा रहे इसी आसा के साथ जै मा मंगला गौरी ओम नमस्षिवाए